नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपको पता ही है कि फ्यूचर में जो है एयर कंडीशनर की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट इंडिया में होने वाली है, क्योंकि आपको पता है टेम्परेचर इंडिया में दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है और बहुत ही ज़्यादा जो है टेम्परेचर की इंडिया में प्रॉब्लम है, गर्मी बहुत ज़्यादा होती है। तो इस सेक्टर की बात करें तो एयर कंडीशनर के सेक्टर की बहुत गजब की एक कंपनी है जो कि दूसरी बड़ी कंपनियों को जो है अपने एसी सेल करती है और वो कंपनियाँ क्या करती है, अपना ब्रांड का लेवल जो होता है वो उन एसी के ऊपर चिपका के लगा के आगे मार्केट में सेल करती है। तो कंपनी एक है और ये कंपनी दूसरी बड़ी कंपनियों को सेल करती है। कंपनी का नाम है दोस्तों एम्बर इंटरप्राइजेज। बहुत ही खूबसूरत ये कंपनी है। यहाँ पे इस कंपनी की लिस्टिंग की बात करें तो यहाँ पे इसकी लिस्टिंग हुई थी 2018 के आसपास, मैक्सिमम दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे 2018 में लिस्टिंग हुई थी, मतलब कि इस कंपनी को करीब करीब मान के चलिएगा कि लगभग लगभग पाँच साल हो गए हैं, ठीक है। पाँच साल में इस कंपनी ने कोई रिटर्न नहीं दिया, नहीं दिया है, लगभग छप्पन परसेंट की रिटर्न दिया, ना के बराबर ही मानिएगा। लेकिन यहाँ पे गिरावट हो चुकी है इस वजह से, ठीक है। गिरावट ना होती तो 194 परसेंट के रिटर्न देखने को मिलते, काफ़ी मजबूत रिटर्न। और यहाँ पे एक अच्छा मौका भी मिल रहा है कि यहाँ पे हम करना चाहें तो इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि गिरावट बहुत गजब की हो चुकी है। यहाँ पे देखिए लगभग 48 परसेंट मतलब 50 परसेंट के आसपास की गिरावट हो चुकी है। यदि यहाँ पे हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमारा पैसा डबल होने के आसार है। मतलब यहाँ तक यदि ये कंपनी जो है अचीव करती है टारगेट, टॉप भी अचीव करती है यहाँ तक का, तो हमारे जो पैसे हैं डायरेक्ट और डायरेक्ट डबल हो जाएंगे। इतनी इस कंपनी में गिरावट हो चुकी है। बहुत खूबसूरत है यहाँ पे ये कंपनी और लॉन्ग टर्म में बहुत बड़ा पैसा बनाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि टेम्परेचर हाई रहता है इंडिया में, इसकी डिमांड भी जो है बड़ी गजब की रहने वाली है एम्बर इंटरप्राइजेज की। इस कंपनी की अगर बात करें, ये कंपनी एसी का जो भी सिस्टम है, चाहे चाहे वो कंडेंसर हो, चाहे वो आ, मतलब विंडो एसी हो या कुछ भी हो, तो ये सारा कंप्लीट काम करती है। यहाँ पे यदि बात करें कौन सी कंपनी है इससे जो एसी परचेज करती है, तो जॉन डियर हो गया, डेकिन हो गया, एलजी हो गया, हिटाची हो गया, ठीक है, महिंद्रा हो गया, ब्लू स्टार कैरियर हो गया। तो ये सभी कंपनियां ने इसी कंपनी से एसी बनवाती है और एसी के ऊपर अपना ब्रांड लगा के, ब्रांड का नाम लगा के आगे मार्केट में सेल करती है। मतलब कंपनी एक है बनाने वाली और बेचने वाली बहुत ज़्यादा कंपनी है, मतलब इसी से प्रोडक्ट जो है लेती है कंपनी और आगे मार्केट में सेल करती है। तो मुझे लगता है यहाँ पे ऐसी मार्केट में डिमांड रहने रहेगी आगे फ्यूचर में, तो इसी वजह से इसमें बहुत बड़ा पैसा बनने वाला है, ठीक है। कंपनी की अगर बात करें ना, कंपनी में 23% शेयर जो है टोटल इंडिया में मार्केट में इसने कवर किया 23%, ठीक है। इसी के साथ साथ ये जो कंपनी है स्मॉल कैप कैटेगरी का छः हज़ार चार सौ करोड़ की है, मतलब डबल ट्रिपल हुई तो मतलब काफ़ी गजब का पैसा हमारा बनेगा। छोटी भी इन्वेस्टमेंट करते हो तो बड़ा पैसा हमारा बन सकता है यहाँ पे, ठीक है।
इसी के साथ बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ की तो 2019 में इस कंपनी ने जो 95 करोड़ का नेट प्रॉफिट कमाया, उसके बाद एक फिर तिरासी, फिर 111। यहाँ पे लास्ट दो सालों से कोई ज़्यादा जो है इसने प्रॉफिट नहीं कमाया है, इसी वजह से थोड़ा सा ज़्यादा ही गिरावट देखने को मिला है। लेकिन फ्यूचर में आपको पता ही है कि कितना ब्राइट होने वाला है एयर कंडीशनर के मामले में, तो ये कंपनी बहुत बड़ा पैसा बना करके आपको देगी। रिजर्व्स की बात करें तो सत्रह सौ छप्पन करोड़ के रिजर्व है। कर्ज की बात करें तो तेरह सौ सैंतालीस करोड़ का कर्ज भी है, मतलब कर्ज रिजर्व लगभग लगभग बराबर सही मान के चलिएगा, ठीक है। दूसरा बात करें यहाँ पे देखिएगा प्रमोटर की जो होल्डिंग है फोर्टी फोर्टी पॉइंट टू सेवन थी, लेकिन फिलहाल जो है forty point three one percent के आसपास है। मतलब यहाँ पे प्रमोटर ने अच्छी खासी हिस्सेदारी अपनी रखी है। इसी के साथ साथ जो है दूसरा अगर बात करें एफ I की होल्डिंग की तो ट्वेंटी सेवन परसेंट की है, उसी के साथ डी I की ग्यारह परसेंट की होल्डिंग। मतलब यहाँ पे जो पब्लिक के पास है बहुत कम शेयर है, इसके मुकाबले में अस्सी परसेंट के आसपास जो है एफ I D I और इसके साथ प्रमोटर के पास होल्डिंग है। तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म में बड़ा पैसा बन सकता है, इसीलिए यहाँ पे जो है बात करें तो एफ I की जो होल्डिंग है बड़ी देखने को मिल रही है। यहाँ पे देखिएगा 26 परसेंट के आसपास थी लास्ट दो क्वार्टर में, लेकिन दिसंबर 2022 के क्वार्टर में यहाँ पे काफ़ी गजब की जो है होल्डिंग देखने को मिली है, इंक्रीज होते हुए देखने को मिली है एफआईआई की होल्डिंग। तो यहाँ पे एक अच्छा मौका भी है कि 50 परसेंट की गिरावट में मिला है, फ्यूचर भी ब्राइट है। तो यहाँ पे आप छोटा इन्वेस्टमेंट करके बड़ा पैसा अगर छापना चाहते हैं ना तो बना सकते हैं भाई, ठीक है। और इसका अगर बात करें न्यू लिस्टेड कंपनी 2018 में लिस्टिंग हुई है और कोई ज़्यादा रिटर्न भी दे भी नहीं दिया है, तो लॉन्ग टर्म में जैसे जैसे टाइम स्पेंड होगा इस शेयर के साथ वैसे वैसे बहुत बड़ा पैसा ये कंपनी बना करके देगी। सिर्फ 6000 करोड़ की कंपनी है, स्मॉल कैप कैटेगरी के, और अच्छी गिरावट भी यहाँ पे 50 परसेंट के आसपास की गिरावट है। तो यही गिरावट आपको डबल ट्रिपल पैसा करके देगी, ठीक है। तो दोस्तों ये एक ऐसा शेयर है जिसकी डिमांड भी फ्यूचर में अच्छी खासी रहने वाली है, ठीक है। इसी के साथ आपको पता ही है कि गर्मी जो है कितनी बढ़ने वाली है, मतलब हमेशा ही इंडिया में टेम्परेचर हाई रहा है और ये इसका काम भी यही है कि ये कंपनी एसी बनाती है, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म में बढ़िया पैसा बनेगा। यहाँ पे हम मान के चले कि बीस हज़ार रुपये अगर इन्वेस्टमेंट कर दें और तीस परसेंट की रिटर्न मान के चले हम, क्योंकि ये स्मॉल कैप कैटेगरी का है, और दस साल भी अगर तीस परसेंट की compounding दे देना तो दस साल में ही आपके यही बीस हज़ार रुपये की जो इन्वेस्टमेंट है वो दो लाख छिहत्तर हज़ार रुपये बना करके आपको दे देगी। मतलब काफ़ी गजब का पैसा ये कंपनी बना करके दे सकती है। वहीं पर अगर बीस साल तक यही जो है एवरेज मान के चलें तीस परसेंट की जो है सी ए जी आर रहे तो 20 सालों के बाद 38 लाख रुपए बन जाएगा। ये जो इफेक्ट है ये compounding का इफेक्ट है, बिना compounding के ऐसा नहीं होता, क्योंकि एक बार यदि शेयर प्राइस जो है डबल हो जाए उसके बाद जो compounding इफेक्ट दिखा रही दिखाती है ना अपना, बहुत मतलब स्पीड के साथ पैसा बनता है लॉन्ग टर्म में, ठीक है। तो ये एक ऐसा शेयर है जिसका फ्यूचर ब्राइट है और आपको पता है कि डिमांड अच्छी रहने वाली है एयर कंडीशनर के मामले में, ठीक है। तो ये एक ऐसा शेयर है जो बड़ा पैसा आपको बना करके दे सका सकता है छोटी सी इन्वेस्टमेंट के साथ। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसके ऊपर स्टडी कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you so much.